Hello parents, welcome to my channel Mother Love and Care. आज हम इस video में बात करेंगे super healthy weight gain food for babies and kids. कुछ ऐसी फूड्स जो आपके बच्चे के डाइट में होनी चाहिए उसके वज़न को बढ़ाने के लिए, तो इस video में हमारे साथ बने रहिए। ये जो मैं लिस्ट बताने जा रही हूँ ये न्यू बॉर्न बेबी के लिए नहीं, क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी को formula milk and mother milk दिया जाता है जो कि ब्रेस्ट मिल्क होता है माँ का पहले छः महीने तक। लेकिन बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता जाता है तो there is a need to introduce a variety of food as per the baby age for ensuring the proper growth and appropriate nutrition. सबसे पहला आइटम जो आता है वो होता है होल मिल्क। ये बहुत ही अच्छा सोर्स होता है बच्चे के हड्डियों के ग्रोथ के लिए। मिल्क में कुछ ऐसे कैल्शियम्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं जो कि बच्चे के स्ट्रॉन्ग बोन्स को बनाते हैं। At least two glass per day आपको देना चाहिए अगर आपके बच्चे को कोई एलर्जी नहीं है। When should I introduce my child to cow milk, ये सवाल हर माँ के दिमाग में आता है। तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये आप अपने बच्चे को ट्वेल्व मंथ के हो जाने के बाद, यानी एक साल के हो जाने के बाद दे सकती हैं। उससे पहले अपने बच्चे को गाय का दूध ना दें, क्योंकि इससे अपने आपके बच्चे को इंटेस्टिनल ब्लीडिंग मतलब आंतों में रक्तस्राव का खतरा हो सकता है। गाय का दूध काफ़ी अच्छा होता है हेल्थ के लिए, बेबी के लिए, तो उसके डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि ये किडनी में किडनी में भी हेल्प करता है बच्चे के, और इसमें काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स होते हैं। अगला जो पॉइंट आता है वो है योगर्ट, यानी कि कर्ड, जिसे हम हिंदी में दही कहते हैं। दही के साथ सबसे अच्छी बात यह है कि दूध वाले सारे फ़ायदे इसमें मिल जाते हैं। साथ में दही में ऐसे प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कि डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा बना अच्छा रखता है। अगर बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहेगा तो वो न्यूट्रिशन, जो भी न्यूट्रिशन वाला खाना खाएगा वो अच्छे से ऑब्जर्व होगा। तो दही अपने बेबी के डाइट में ज़रूर शामिल करें। अगला पॉइंट जो मैं, मैं डिस्कस करना चाहूँगी वो है पनीर। आ, पनीर जो होता है ये आठ से नौ महीने के बच्चे को एज को दिया जा सकता है, जब उसका पाचन तंत्र थोड़ा मजबूत हो जाता है। बाय this time अधिकांश पेरेंट्स को बच्चे के एलर्जी के बारे में, डेयरी एलर्जी के बारे में पता हो जाती है। सो पनीर बहुत अच्छा ऑप्शन है क्योंकि इसमें काफ़ी प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, काफ़ी कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है, और इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगी। जैसे कि paneer helps in strengthening the bones and teeth of a baby, and paneer also helps in a provide instant energy, and it also improves the immunity system of a baby, and ये ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में अच्छा होता है। इससे बच्चे के हेल्दी हेयर एंड स्किन होते हैं, और ये वेट गेन के लिए बहुत अच्छा होता है। अगला जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी वो है ड्राई फ्रूट्स एंड नट्स का। Dry fruits and nuts are highly rich in nutritions and come with a lot of health benefits. सूखे मेवे और नट्स का को पोषण कहा जाता है, पावर हाउस कहा जाता है, क्योंकि They are packed with essential vitamins, minerals, healthy fats, antioxidants and dietary fibre, जो आपके बच्चे के आहार में शामिल किए जाने पे वो काफ़ी उसकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। सवाल आता है when and how to introduce dry fruits and nuts to our children. तो ये हम अपने बच्चे के डाइट में seven to nine month of age में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन इसे किसी भी घुटन के खतरे से बचने के लिए हमें पेस्ट या पाउडर के फॉर्म में देना चाहिए। और हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि बच्चों को पाँच साल की उम्र के बाद ही साबुत या सूखे मेवे को देना चाहिए। हाँ, लेकिन जब आप ये सूखे मेवे दें तो भी इस बात का ध्यान रखें कि बच्चा आपके सामने प्रॉपर चबा रहा है तभी उसे दें। दूसरा आता है पीनट के बारे में अब हम बात करना चाहेंगे, क्योंकि आ, हम हमेशा क्या होता है कि पीनट या ग्राउंड नट को हम यूज़ तो करते हैं बट इसे इग्नोर करके चलते हैं ये ड्राई फ्रूट्स में, बट ये बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। पीनट को हम नेगलेक्ट नहीं करना चाहिए, ये बहुत अच्छा सोर्स होता है एनर्जी का। अगर आप 100 ग्राम भी अगर पीनट यूज़ करते हैं तो इसका कैलोरीज कंटेंट बहुत अच्छा होता है, तो आप पीनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पीनट पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने बच्चे के साथ पॉरेज बना के दे सकते हैं उसे, किसी भी तरह से अगर हलवा भी दे रहे हैं, कुछ किसी भी फॉर्म में आप दे सकते हैं, बट हाँ पाउडर फॉर्म में दे before five years and after five years आप दीजिए, बट सामने ध्यान दीजिए। अगला पॉइंट जो आता है वो है दाल। जैसा कि हम जानते हैं कि दाल में हाई प्रोटीन होती है, इवन फाइबर लेवल भी इसका बहुत ज़्यादा होता है। तो dal is the one of the most healthy food जो आपके बच्चे को शारीरिक रूप से बढ़ने में मदद करेगा। और दाल के सेवन से कई स्वास्थ्य लाभ जुड़े हुए हैं, जैसे कि ये बच्चे का प्रॉपर फिजिकल ग्रोथ में हेल्प करता है, इससे बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप होती है। अपने बच्चे को बार बार बीमारी से बचाने के लिए दाल खिलाने से उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, जिससे आपको बच्चा अगर बीमार है तो वो उस बीमारी से लड़ पाएगा। और ये बच्चे का इंक्रीज़ ऑफ एनर्जी करता है, जो कि चूँकि दाल में आयरन जैसे पोषक तत्व होते हैं जो बच्चे के विकास में भी मदद करते हैं और बड़ी मात्रा में कैलोरी जो उसे हर दिन ऊर्जा प्रदान करती है, इसलिए अपने बच्चे के डाइट में दाल ज़रूर शामिल करें। नेक्स्ट पॉइंट आता है सीजनल फ्रूट्स एंड सीजनल सब्जी। कुछ फल और सब्जियां ऐसी होती हैं जो कि सर्टेन टाइम के लिए ही आती है मार्केट में, तो इन फल और सब्जियों का इस्तेमाल ज़रूर करें क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो आपको स्वस्थ होने में मदद करती है और ये स्पेसिफिक न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है जो कि आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है उस सीज़न में। अगला आता है ओट्स यानी ओट मील। ये बहुत अच्छा सोर्स होता है फाइबर का। कोशिश करें कि प्लेन वाला ओट मील दें। आपको ये अच्छा कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करता है, ये अच्छा सोर्स होता है प्रोटीन का। इसमें फैट कंटेंट भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। ये बच्चे को डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करता है। अगर डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहेगा तो बच्चा अच्छे से फूड को डाइजेस्ट करेगा, उसका हेल्थ बढ़ेगा।
सो, ये बच्चे को हेल्दी रखने के लिए काफ़ी अच्छा सोर्स सोर्स है। ये इम्यूनिटी को उसका बूस्ट करता है, इसलिए बच्चे के डाइट में ओट मील ज़रूर शामिल करें। हनी एक बहुत अच्छा सोर्स होता है, पर ध्यान रखने वाली ये बात है कि एक साल से छोटे बच्चे को शहद नहीं देना चाहिए। क्लोस्ट्रीडियम बैक्टीरिया जो इन्फेंट बोटुलिज्म कॉज बनाता है, आमतौर पर मिट्टी और धूल से पनपता है। वे कुछ खाद्य पदार्थों में को भी दूषित करते हैं, पर विशेष रूप से इसका शहद पे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। इसका इम्पैक्ट ऐसा होता है कि बच्चे के मसल को वीक करता है ये। आ, बच्चा पुअर सकिंग करता है, बच्चा रोना स्टार्ट कर देता है, बच्चा कॉन्स्टिपेटेड फील करता है, उसका डिक्रीज इन मसल टोन हो जाता है, उसका स्लो फीडिंग हो जाता है, ब्रीदिंग इशू होता है, उसका डिक्रीज मूवमेंट हो जाता है। इसका बेनिफिट वन ईयर के बाद काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप हनी एक साल के बाद बच्चे को देते हैं तो it gives them a time long lasting energy देता है वो। It contains needed vitamin and minerals. ये प्रोटेक्ट करता है लीवर को डैमेज से भी and it calm down coughs. अगर बच्चे को कफ हो जाता है तो उसमें भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। सो, बच्चे को एक साल से पहले तक हनी नहीं दें। अगला पॉइंट जो आता है वो है स्वीट पोटैटो। ये बहुत अच्छा सोर्स होता है, इसमें कार्बोहाइड्रेट रिच होता है, ये रिच इन फाइबर होता है, काफ़ी अच्छे कैलोरीज होते हैं इसमें। ये बच्चे को it prevent resolving the constipation में हेल्प करता है। इसमें विटामिन ए होता है जो कि उसका आई साइट को इम्प्रूव करता है। ये इसमें विटामिन सी होते हैं, ई होते हैं, which helps in strengthening the immunity system of a baby. And ये कॉमन कोल्ड में भी, कॉमन कोल्ड इन्फेक्शन में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। ये ग्रेट फूड होता है एक हेल्दी एंड ग्लोइंग स्किन के लिए। ये बच्चे को प्रिवेंट करता है अनेमिया से, ये बोन को स्ट्रॉन्ग करता है। इसमें गुड कैलोरीज होते हैं जो कि बच्चे को वेट गेन में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। अगला नंबर जो आता है जेगरी का, जिसको हम हिंदी में गुड़ के रूप से भी जानते हैं। गुड़ को बच्चे के डाइट में एक साल के बाद ही शामिल करना चाहिए। आमतौर पे एक साल से पहले बच्चों को चीनी नहीं देनी चाहिए, इसका अदर एडवर्स इफ़ेक्ट होता है। बट हाँ, वन ईयर के बाद आप बेबी को जेगरी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ये गुड़ जो है क्योंकि नॉन नॉन रिफाइंड शुगर के फॉर्म में होता है, जो कि नेचुरल तरीके से मिलता है, इसलिए इसका मिनरल्स कंटेंट्स बहुत अच्छा रहता है। It is very rich in iron. चलिए अब बात करते हैं इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट्स। क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स हैं गुड़ के। ये एनीमे ये एनीमिया को प्रिवेंट करता है। By adding gur in your baby's diet will prevent the risk of iron deficiency. And the second number पे जो आता है वो है ये कॉन्स्ट बच्चे के कॉन्स्टिपेशन को यानी कब्ज़ को दूर करता है। ये बच्चे के जब बच्चे को कोल्ड एंड कफ हो जाता है उसमें भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। बच्चे के कुछ ल्यूक वार्म वाटर में अगर आप थोड़ा गुड़ मिला करके दें तो ये बच्चे के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव माना जाता है कोल्ड एंड कफ में। एंड ये बच्चे का लीवर को क्लींस करता है। अपने वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like, subscribe and share. Thank you so much for watching.